नमस्कार साथियों, Aapka Exam यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। आप सभी को पता होगा कि इस चैनल पर हम कंटिन्यू mppsc प्री के लिए अलग-अलग कोचिंग इंस्टीट्यूट के टेस्ट पेपर को अपलोड कर रहे हैं। आज का जो टेस्ट पेपर है, इस टेस्ट पेपर में हम MPPSC pre unit 9 science and tech, इससे रिलेटेड हम टॉप इंपोर्टेंट क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। आज का जो टेस्ट पेपर है हमने दिव्या आई ए एस से लिया है। तो चलिए बिना देरी किए शुरू करते हैं। और यदि आप चैनल पर पहली बार हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए। तो आज का जो फर्स्ट क्वेश्चन है कि कंप्यूटर में जहां एसेसरी जुड़ती हैं उसे क्या कहते हैं? तो कंप्यूटर में वह स्थान जहां पर एसेसरी जुड़ती हैं उसे हम क्या कहते हैं? तो उसे हम पोर्ट कहते हैं। क्या कहते हैं? उसे हम पोर्ट कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन है कि S M P S, S M P S का पूरा नाम क्या है? तो यहाँ एस एम पी एस का पूरा नाम है, फुल फॉर्म पूछा गया है। तो इसका जो पूरा नाम है स्विच्ड मोड पावर सप्लाई। क्या है? स्विच्ड मोड पावर सप्लाई है इसका पूरा नाम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि धीमी इंटरनेट कनेक्शन सेवा कौन सी होती है? तो आप सभी ने पढ़ा होगा कि जो डायल अप सर्विस है, कौन सी डायल अप सर्विस, यह सबसे धीमी इंटरनेट कनेक्शन सेवा होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे कि वर्ड प्रोसेसिंग, स्प्रेडशीट और फोटो एडिटिंग यह किसके उदाहरण है? तो वर्ड प्रोसेसिंग, स्प्रेडशीट और फोटो एडिटिंग यह किसके उदाहरण है? तो यह एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर के उदाहरण है। किसके उदाहरण है? एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर के। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? कंप्यूटर हैकर है, तो कंप्यूटर हैकर कौन होता है? तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन बी है कि एक व्यक्ति जो व्यक्तिगत लाभ के दूषित इरादों से कंप्यूटर सुरक्षा का पालन नहीं करता है, तो इसे हम क्या कहते हैं? कंप्यूटर हैकर कहते हैं, जो दूसरों के कंप्यूटर में हेर फेर या छेड़छाड़ करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग क्या है? तो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग किसे कहते हैं? तो इसका जो राइट आंसर ऑप्शन है दूरसंचार प्रौद्योगिकी का उपयोग करते हुए वीडियो कॉल का परिचालन करना ही वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि निम्नांकित में से किस प्रोटोकॉल द्वारा वर्ल्ड वाइड वेब पर पहुंचा जा सकता है? तो निम्नांकित में से किस प्रोटोकॉल द्वारा डब्ल्यू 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 या वर्ल्ड वाइड वेब पर पहुंचा जा सकता है? तो एच टी टी पी। क्या एच टी टी पी या हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल। क्या होता है इसका पूरा नाम? Hyper text transfer protocol. Next question देखेंगे कि यू आर एल का पूरा नाम क्या है? तो यू आर एल का यहाँ पूरा नाम पूछा गया है तो यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर, यह इसका पूरा नाम है। क्या? Uniform resource locator. Next question है कि साइबर क्राइम का कार्य क्या है? तो साइबर क्राइम या जो साइबर अटैकर रहते हैं वह क्या कार्य करते हैं? हैकिंग करते हैं, बिल्कुल सही, स्टॉकिंग करते हैं और डिनाइल ऑफ सर्विस करते हैं। तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन डी उपरोक्त सभी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे कि निम्नांकित में से या निम्नलिखित में से कौन सी मेमोरी का एक्सेस टाइम सबसे कम होता है? तो निम्नलिखित में से वह कौन सी मेमोरी है जिसका एक्सेस टाइम सबसे कम होता है और सबसे तेज स्पीड होती है? तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन ए कैश मेमोरी, क्योंकि जो कैश मेमोरी होती है, कैश मेमोरी होती है सीपीयू और मेन मेमोरी के बीच होती है। किसके बीच? सीपीयू और मेन मेमोरी के बीच जो स्थान होता है वहाँ कैश मेमोरी होती है।
और मेन मेमोरी कौन कौन सी होती है? रैम और रोम को हम मेन मेमोरी कहते हैं। रैम और रोम यह दो मेन मेमोरी होती हैं और सीपीयू और मेन मेमोरी के बीच में कैश मेमोरी होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन के कि माइक्रोसॉफ्ट वर्ड यह किसका उदाहरण है? तो माइक्रोसॉफ्ट वर्ड अभी हमने देखा यह एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर का उदाहरण है। किसका उदाहरण है? एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि हैकिंग से आप क्या समझते हैं? तो हैकिंग में क्या होता है? तो सर्चिंग नहीं होता है, सिक्योरिटी भी नहीं होती है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा option D, none of these, या इनमें से कोई नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे कि ब्लॉग शब्द किन दो शब्दों का संयोजन है? तो ब्लॉग शब्द किन किन से मिलकर बना है? तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन ए है वेब प्लस लॉग, इसका ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? तो जो नेक्स्ट क्वेश्चन लीस्ट कनेक्शन क्या होता है? तो जो लीस्ट कनेक्शन है, जो लीस्ट लाइन होती है, यह एक लेयर कनेक्शन होता है। जो हमारे यहाँ वाईफाई की लाइन होती है, वाईफाई कनेक्शन होता है, वह लीस्ट कनेक्शन का ही उदाहरण माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे कि एच टी टी पी का इंटरनेट एड्रेस में सही विस्तार क्या है? तो एच टी टी पी का पूरा नाम पूछा गया है, तो हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल। क्या है इसका पूरा नाम? हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल, यह इसका पूरा नाम है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे कि भारत के पहले बैंकिंग रोबोट का नाम क्या है? तो भारत का जो पहला बैंकिंग रोबोट है कौन सा, उसका नाम क्या है? तो उसका जो नाम है लक्ष्मी है। लक्ष्मी इसे तमिलनाडु के कुंभकोणम में सिटी यूनियन बैंक में स्थापित किया गया है। किसे? लक्ष्मी बैंकिंग रोबोट को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इसका उपयोग किसी चित्र या फोटोग्राफ की बिल्कुल सही डिजिटल प्रतिलिपि बनाने के लिए किया जाता है, जिसे किसी कंप्यूटर पर संग्रहित किया जा सकता है। तो किसका उपयोग किसी फोटोग्राफ की बिल्कुल सही डिजिटल प्रतिलिपि बनाने में किसका उपयोग किया जाता है? तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन बी स्कैनर का उपयोग किया जाता है। किसका उपयोग? स्कैनर का उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन के लाइनक्स में एल एस कमांड का उपयोग किसके लिए किया जाता है? जो एल एस कमांड होती है लाइनक्स में होती है और इसका पूरा नाम क्या है? तो लाइनस सेल कमांड। इसका जो उपयोग है किसी डायरेक्टरी या निर्देशिका की सामग्री देखने के लिए एल एस कमांड का उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे कि निम्नलिखित में से कौन सा माइक्रो कंप्यूटर नहीं है? तो निम्नलिखित में से कौन सा एक माइक्रो कंप्यूटर नहीं है? तो जो पेंटियम है, क्या पेंटियम है एक माइक्रो प्रोसेसर है, जबकि personal computer, home computer, laptop, tablet, smartphone और डेस्कटॉप कंप्यूटर, यह सभी माइक्रो कंप्यूटर के उदाहरण माने जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे कि पावर पॉइंट इनमें से क्या होता है? तो जो पावर पॉइंट है यह एक प्रेजेंटेशन पैकेज होता है। क्या पावर पॉइंट की सहायता से हम प्रेजेंटेशन बनाते हैं? यहाँ आपको बता दूं कि एम एस ऑफिस के अंतर्गत एम एस ऑफिस एक पैकेज है और इसके अंतर्गत M S Excel, M S PowerPoint, M S Access और एम एस वर्ड यह सभी एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर आते हैं। किसके अंतर्गत? एम एस ऑफिस के अंतर्गत। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि दो प्रकार के आउटपुट डिवाइस कौन से हैं? तो यहाँ पे कुछ आउटपुट डिवाइस दिए गए हैं, तो आउटपुट डिवाइस कौन कौन से हैं? तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन ए है मॉनिटर और प्रिंटर। ये दोनों ही आउटपुट डिवाइस हैं। कौन? मॉनिटर और प्रिंटर।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि निम्नलिखित में से किन्हीं ईमेल का लाभ माना जाता है? तो निम्नलिखित में से कौन सा एक ईमेल का लाभ माना जाता है? तो यहाँ पे ईमेल का लाभ दिया गया है। तो सबसे पहले तो इसमें सुविधा होती है, डिलीवरी की स्पीड इसमें फास्ट होती है, विश्वसनीयता होती है और इसकी व्यापकता होती है। इसलिए इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए हो जाएगा। यह एक्सपेंसिव नहीं होता और इसमें स्लो डिलीवरी भी नहीं होती है और यह माइक्रोसॉफ्ट का भी नहीं है, इसलिए इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे कि कंप्यूटर को इंटरनेट से कौन जोड़ता है? तो कंप्यूटर को इंटरनेट से मॉडेम द्वारा जोड़ा जाता है। किसके माध्यम से? मॉडेम द्वारा कंप्यूटर को इंटरनेट से जोड़ा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे कि कंप्यूटर संबंधित गतिविधियों में प्रयुक्त यूएसबी का पूरा नाम क्या है? तो कंप्यूटर संबंधित गतिविधियों में प्रयुक्त यूएसबी का पूरा नाम क्या है? तो इसका जो राइट आंसर है option D universal serial bus है इसका पूरा नाम है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे कि निम्न में से कौन सा एक वेब ब्राउज़र है? तो निम्नलिखित में से कौन सा एक वेब ब्राउज़र है? तो इसका राइट आंसर क्या है? ऑप्शन सी फायरफॉक्स, जो मोजिला फायरफॉक्स है एक वेब ब्राउज़र है। इसके अलावा यहाँ कुछ और वेब ब्राउज़र आपको दिख रहे होंगे, जैसे गूगल क्रोम हो गया, ओपेरा मिनी हो गया, एप्पल सफारी हो गया, विवाल्डी, डक डक गो, यह सभी वेब ब्राउज़र के अंतर्गत आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे कि वर्चुअल मेमोरी क्या होती है। तो जो वर्चुअल मेमोरी है इसका उपयोग हार्ड डिस्क की मेमोरी या सेकेंडरी मेमोरी के रूप में इसका उपयोग किया जाता है, जिसे सीपीयू एक्सटेंडेड रैम की तरह प्रयोग करता है। इसलिए इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन ए हो जाएगा। साथ ही यदि आप लोग इस टेस्ट सीरीज को कंटिन्यू रखना चाहते हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, क्योंकि मेरे पास भी लिमिटेड टाइम होता है, उसमें भी मैं यहाँ वहाँ से टेस्ट अरेंज करके एक प्लेटफॉर्म पर आप सभी के लिए अपलोड कर रहा हूँ। क्योंकि यह जो टेस्ट होते हैं पेड टेस्ट सीरीज़ के पेपर हैं, जो मैं आपको फ्री ऑफ कॉस्ट यहाँ पे डिस्कस करा रहा हूँ। तो आप सभी से इतना मेरा ज़रूर निवेदन है कि आप लोग चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और वीडियो को लाइक किया करें। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि सी डी आर डब्ल्यू इसका पूरा नाम क्या है? Compact disc read and writable, यह इसका पूरा नाम है। तो इसका राइट आंसर क्या है? ऑप्शन ए, इसमें सूचना इन्फॉर्मेशन को रीड, राइट और रिवाइट किया जाता है, इसलिए इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे कि डेस्कटॉप पर जो छोटे पिक्चर युक्त ऑब्जेक्ट होते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं? तो डेस्कटॉप पर जो छोटे पिक्चर युक्त ऑब्जेक्ट होते हैं इन्हें हम क्या कहते हैं? तो इसका जो राइट आंसर ऑप्शन है इन्हें हम आइकन कहते हैं। क्या कहते हैं? इन्हें हम आइकन कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें कि निम्न में से कौन सा एक इनपुट डिवाइस नहीं है? तो निम्नलिखित में से कौन सा एक इनपुट डिवाइस नहीं है? तो यहाँ पर कुछ इनपुट डिवाइस, सॉरी यहाँ पे कुछ डिवाइस दी गई है और उनमें से इनपुट डिवाइस को फाइंड आउट करना है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी प्रिंटर, क्योंकि प्रिंटर है यह एक आउटपुट डिवाइस है ना कि इनपुट डिवाइस, जबकि कीबोर्ड, माउस और स्कैनर यह तीनों ही इनपुट डिवाइस हैं, जबकि प्रिंटर आउटपुट डिवाइस है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे कि ईमेल अटैचमेंट क्या होता है।
तो ईमेल अटैचमेंट क्या कहलाता है? तो इसका जो राइट आंसर ऑप्शन बी है, इसमें ईमेल मैसेज के साथ दूसरे प्रोग्राम से भेजा गया एक अलग डॉक्यूमेंट होता है। ईमेल अटैचमेंट के माध्यम से ही हम ईमेल भेजते समय फ़ोटो, वीडियो या किसी भी सॉन्ग को इसमें अटैच करते हैं, इसलिए इसे ही हम ईमेल अटैचमेंट कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि कौन सा प्रोग्राम कंप्यूटर के विभिन्न भागों का नियंत्रण करता है और प्रयोग को कंप्यूटर के साथ इंटरेक्ट करने देता है? तो इसका जो राइट आंसर ऑप्शन बी है यूजनेट। इसे हम क्या कहते हैं? यूजनेट कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन के कि चैट क्या होता है? तो चैट क्या होती है? तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन बी टाइप कन्वर्सेशन जो कंप्यूटर पर होती है, इसे हम चैट कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे कि स्पैम निम्नलिखित में से किसे कहते हैं? तो स्पैम हम किसे कहते हैं? तो अनसॉलिसिटेड ईमेल को ही हम या अनवांछित ईमेल को ही हम स्पैम कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस यह शब्द किस जनरेशन से संबंधित है? तो ए आई या आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस शब्द है यह फिफ्थ जनरेशन से संबंधित है। किस जनरेशन से? फिफ्थ जनरेशन से आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे कि वर्ड प्रोसेसिंग प्रोग्राम द्वारा किस प्रकार की फाइल क्रिएट की जाती है? तो वर्ड प्रोसेसिंग प्रोग्राम या एम एस वर्ड द्वारा हम डॉक्यूमेंट फाइलों को क्रिएट करते हैं किसके माध्यम से? एम एस वर्ड के माध्यम से। जबकि डेटाबेस फाइलों को हम एम एस एक्सेस के माध्यम से क्रिएट करते हैं और एम एस एक्सेल के माध्यम से हम वर्कशीट फाइलों को क्रिएट करते हैं, जबकि एम एस वर्ड या वर्ड प्रोसेसिंग प्रोग्राम द्वारा हम डॉक्यूमेंट फाइल को क्रिएट करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे कि निम्नलिखित में से किस समूह में केवल आउटपुट डिवाइस हैं? तो निम्नलिखित में से वह कौन सा समूह है जिसमें केवल आउटपुट डिवाइस है? तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन डी प्लॉटर, प्रिंटर और मॉनिटर। कौन? प्लॉटर, प्रिंटर और मॉनिटर, यह तीनों ही आउटपुट डिवाइस होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रॉक्सी सर्वर का उपयोग निम्नलिखित में से किसके लिए किया जाता है? तो जो प्रॉक्सी सर्वर होता है यह यूज़र और सर्वर के बीच गेटवे का काम करता है और कंप्यूटर पर किसी भी प्रकार का जो साइबर अटैक होता है उससे रोकना या कंप्यूटर की सुरक्षा प्रदान करने के लिए प्रॉक्सी सर्वर का उपयोग किया जाता है। इसलिए इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे कि एक मेगाबाइट लगभग किसके बराबर होता है? तो एक मेगाबाइट लगभग एक मिलियन बाइट्स के बराबर होता है। किसके बराबर? एक मिलियन बाइट्स के बराबर एक मेगावाट या एक एमबी होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे कि ऑपरेटिंग सिस्टम द्वारा सीधे हैंडल नहीं किए जाने वाले अधिकांश कार्य निम्नलिखित में से कौन हैंडल कर सकता है? तो यूटिलिटी सॉफ्टवेयर कहते हैं हम इसे। क्या कहते हैं? यूटिलिटी सॉफ्टवेयर कहते हैं, जो एक साथ अधिकांश कार्यों को संपादित कर सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे कि यूज़र यह कैसे निर्धारित कर सकता है कि कंप्यूटर पर कौन सा प्रोग्राम उपलब्ध है? तो इसका राइट आंसर क्या है? तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन सी, इंस्टॉल्ड प्रक्रिया की लिस्ट को देखकर यूज़र यह निर्धारित करता है कि कंप्यूटर में कौन-कौन से प्रोग्राम उपलब्ध हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे कि निम्नलिखित में से कौन सा एक सत्य है? तो यहाँ पे कुछ स्टेटमेंट दिए गए हैं। फर्स्ट है जो बाइनरी नंबर में बाइट एक सिंगल डिजिट होता है, तो यह बिल्कुल गलत है क्योंकि बिट एक सिंगल डिजिट होता है ना कि बाइट, और चार बिट को हम निबल कहते हैं और आठ बिट को हम एक बाइट कहते हैं, तो यह बिल्कुल गलत हो जाएगा।
नेक्स्ट जो स्टेटमेंट है कि बिट डिजिटल नंबर्स के एक समूह को रिप्रेजेंट करता है, तो यह भी गलत है क्योंकि जो बिट है यह एक सिंगल डिजिट होता है, ना कि ग्रुप होता है, है ना। तो और जो थर्ड ऑप्शन है कि आठ डिजिटल या आठ बिट के बाइनरी नंबर को हम एक बाइट कहते हैं, तो यह बिल्कुल सही हो जाएगा। और आठ डिजिटल बाइनरी नंबर को एक बिट कहते हैं, तो यह बिल्कुल गलत हो जाएगा क्योंकि आठ बिट को हम एक बाइट कहते हैं, इसलिए इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे कि यूनिक्स ऑपरेटिंग सिस्टम है, तो यूनिक्स किस प्रकार का ऑपरेटिंग सिस्टम है, तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन बी हो जाएगा। यह एक multi user multitasking operating system है, कौन सा? यूनिक्स। इसका जो इसे जो डेवलप किया गया है 1969 में, कब किया गया है? 1969 में बेल लेबोरेटरी के दो साइंटिस्ट थे, कौन? केन थॉम्सन और डेनिस रिची के द्वारा इसे डेवलप किया गया है, किसे? यूनिक्स ऑपरेटिंग सिस्टम को। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इनमें से कौन सा इंटरनेट पर एक पर्सनल कम्युनिकेशन का साधन नहीं है, तो जो इंस्टा नोट है, कौन सा इंस्टा नोट? यह इंटरनेट पर पर्सनल कम्युनिकेशन का साधन नहीं है, कौन? इंस्टा नोट्स। जबकि चैट, इंस्टेंट मैसेजिंग, यह दोनों ही पर्सनल कम्युनिकेशन के साधन हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे कि वेबसाइट किसका एक समूह होता है, तो वेबसाइट वेब पेजेस का या एच टी एम एल डॉक्यूमेंट का समूह होता है क्या वेबसाइट, इसलिए इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे कि सबसे अधिक चर्चित वायरस कौन सा था, तो जो सबसे अधिक चर्चित वायरस है सीवरेन है, कौन सा सबसे अधिक चर्चित वायरस है? सीवरेन है। और यह पाकिस्तान में दो भाइयों ने इसे डेवलप किया गया था, कब? 1986 में इसे डेवलप किया गया था। कब? पाकिस्तान में दो भाइयों ने इसे डेवलप किया था, किस? सीवरेन नामक वायरस को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें कि वायरस सिग्नेचर का प्रयोग किसके लिए किया जाता है, तो वायरस की आइडेंटिफिकेशन या वायरस को आइडेंटिफाई करने के लिए वायरस सिग्नेचर का उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे कि निम्नलिखित में से कौन सा वेब ब्राउज़र के कार्य हैं, तो यहाँ पे कुछ कार्य दिए गए हैं और पूछा गया कि निम्नलिखित में से कौन सा एक वेब ब्राउज़र का कार्य है। तो यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन है कि H T M L, C S S और जावा स्क्रिप्ट का प्रतिपादन करता है। यहाँ आपको बता दूँ कि जो सी एस एस है, क्या सी एस एस, इसे हम कास्केडिंग स्टाइल शीट भी कहते हैं, क्या कास्केडिंग स्टाइल शीट भी कहते हैं सी एस एस को। और इसका जो उपयोग है वेब पेजेस को अलग अलग फॉन्ट, कलर, एनिमेशन प्रदान करने के लिए सी एस एस का उपयोग किया जाता है। सेकंड ऑप्शन है कि सर्वर साइड डेटाबेस निष्पादित करने में इसका उपयोग किया जाता है वेब ब्राउजर पे, यह बिल्कुल गलत है। थर्ड जो ऑप्शन है कि उपयोगकर्ता यूजर्स को वेब सामग्री के साथ इंटरेक्ट करने के लिए इसमें इंटरफेस प्रदान करना, तो यह बिल्कुल सही है, इसलिए इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी एक और तीन इसमें सही है, क्योंकि वेब ब्राउज़र की मदद से ही हम किसी भी इंफॉर्मेशन को प्राप्त करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे कि निम्न में से कौन सा प्रोग्राम एक सर्च इंजन नहीं है, तो निम्नलिखित में से कौन सा प्रोग्राम एक सर्च इंजन नहीं है, तो ओपेरा है, क्या ओपेरा? ओपेरा एक वेब ब्राउज़र है ना कि सर्च इंजन, जबकि बिंग, गूगल, याहू ये तीनों ही सर्च इंजन है, जबकि ओपेरा एक वेब ब्राउज़र का उदाहरण है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे इंटरनेट की गति को किस में मापा जाता है? तो इंटरनेट की गति को जीबी पर सेकेंड में मापा जाता है। किसमें? जीबीपीएस या जीबी पर सेकेंड में इंटरनेट की गति को मापा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, भारत में सूचना प्रौद्योगिकी अधिनियम किस वर्ष लागू किया गया था? तो भारत में जो आईटी एक्ट है इसे वर्ष 2000 में लागू किया गया था। कब किया गया था? वर्ष 2000 में लागू किया गया था। भारत में जो आईटी एक्ट है इसे वर्ष 2000 में लागू किया गया था। जो रिमेनिंग क्वेश्चन है उन्हें हम नेक्स्ट पार्ट में कवर करेंगे, अदरवाइज वीडियो काफ़ी बड़ा हो जाएगा। आई होप आप सभी को वीडियो पसंद आया होगा। यदि आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।